Hello students, this is Sonia, welcome back with another video, आज हम करने वाले हैं कोशे नमबर 19, from your miscellaneous exercise, from chapter number 2, polynomial So start करते हैं कोशे नमबर 19, find the value of P1 plus P-2 if, देखिए आपके पास 2, यहापे function देदी एक है सकते हैं, P1 and P-2 आपको इनकी value find out करनी हैं, कब करनी हैं, जब हमें Px given हैं कितना, 10x minus 4x square minus 3 इस तरीकी का same question जब हमने question number 1 to 16 किये थे, यानि जो tick mark question हमने किये थे, 1 to 18, sorry 1 to 16 तो उसमें हम अलड़ी कर चुके हैं इस type का question बिल्कुल वैसे ही करना है, तो पहले हैं पर क्या है P1 और P-2 तो हम दोनों values को निकाल लेंगे and then दोनों को हम क्या कर देंगे, add कर देंगे, तो अगर हम बात करें P1 की, यानि कि चो हम यहाँ पर value given है Px, यानि कि यहाँ पर हम x को replace किसे कर देंगे, 1 से, तो यहाँ क्या बन जाएगा, P1 equal to 10, x के place पे कितना आ जाएगा, 1 minus 4, x के place पे क 1 की power 2 minus में 3, अब देखे, solve करेंगे 10 multiply 1 is 10 minus 1 square is again 1 and 1 multiply 4 is 4 and minus के 3, अब देखे कितना आ गया, plus के 10 है और minus के 7, मतलब आपका answer कितना आ गया, plus के 3, यानि हम खह सकते हैं कि P1 किसके equal to आ गया, 3 के equal to आ गया, अब हमें final करना है क्या, P minus 2, तो यानि कि हम just x के place पे minus 2 लिखतेंग यानि कि x को replace कर देंगे minus 2 से, तो यहाँ पर लिखेंगे 10 minus के 2 minus 4 x square, यानि यहाँ पर क्या आ जाएगा, minus का 2 आ जाएगा and minus में 3, अब देखे, 10 multiply by minus 2 इस क्या हो जाएगा, minus के 20, अब देखे, minus का 2 square करेंगे, तो यहाँ पर पावर देखे, कितनी है 2 है, और आपको मैं अल result always क्या आता है, positive आता है, तो यह 2, 2, 4 हो जाएगा, 4 multiply 4 is 16, अब आप कहेंगे negative क्यों लगा है, क्योंकि यह बाहर sign कैसा है, negative, ठीक है, minus में क्या आ जाएगा, यहाँ पर 3, अब देखे, सारी term भी negative आ गई हमारे पास तो, ठीक है, तो यह क्या हो जाएगा, minus के 20 and minus के 90, जाएगे, P1 कितना है, 3 and P minus 2 कितना है, हमारे पास, minus के 39, it's mean, 3 plus minus multiply by minus, तो क्या जाएगा, minus के 39, आप का answer कितना हो जाएगा, minus के 36, so this was your answer, clear, so, यह हमारा question है, misleynist exercise का, question number 19, and do watch my next video on more questions, thank you and bye bye for now.